हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 3.1 Matrix का क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं क्या है। If a matrix has 18 elements, अगर किसी मैट्रिक्स के अंदर 18 एलिमेंट हो, what are the possible orders it can have, तो उस मैट्रिक्स के क्या-क्या पॉसिबल ऑर्डर हो सकते हैं वो राइट डाउन करने हैं हमने। What if it has 5 elements, अगर उसके अंदर 5 एलिमेंट्स प्रेजेंट हो मैट्रिक्स के अंदर तो क्या-क्या ऑर्डर हो सकते हैं ये हमने बताना है। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से इसका सॉल्यूशन करेंगे। सबसे पहले देखो नंबर ऑफ एलिमेंट कितने दे रखे हैं हमें, नंबर ऑफ एलिमेंट्स हमारे पास है टोटल 18 एलिमेंट्स। और ऑर्डर क्या होता है हमारा, रोज इंटू कॉलम, रोज और कॉलम की मल्टीप्लीकेशन को हम क्या कहते हैं, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स कहते हैं। ऐसे ही तो लिखा जाता है number of rows into number of columns. तो हमें वो पॉसिबल वैल्यूज निकालनी है किन, जिनकी मल्टीप्लीकेशन से 18 आए। तो क्या क्या हो सकती है हमारे, 1 मल्टीप्लाई 18 की हो सकती है जिसमें एक रो हो 18 कॉलम हो। दूसरी मैट्रिक, मैट्रिक्स क्या हो सकती है, 18 इंटू 1 की भी, 18 रोज हो 1 कॉलम हो। फिर हमारी 2 मल्टीप्लाई 9 की भी हो सकती है, 2 9 जा भी 18 होता है और 9 2 जा भी 18 होता है। फिर 3 का मल्टीपल देख लो, 3 6 जा 18 भी होता है और 6 3 जा 18 भी होता है। कोई और वैल्यू है हमारे पास ऐसी? नहीं। तो ये 6 मैट्रिक्स हमारी क्या है यहां पे पॉसिबल हो सकती हैं। तो 6 order of matrix are possible, are possible. तो ये 6 ऑर्डर की मैट्रिक्स हमारी यहां पे बनके तैयार हो सकती हैं अगर हमारे पास 18 एलिमेंट दे रखे हो। सेकेंड पार्ट में क्या दे रखा है बच्चों हमें, नंबर ऑफ एलिमेंट 5 दे रखे हैं, 5 हमारे पास टोटल एलिमेंट है। तो हमारे पास जो ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स होंगे, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स कैसे निकलेगा, number of row into column से। तो हमें वो वैल्यू देखनी है जिनकी मल्टीप्लाई से 5 आ जाए। तो एक तो 1 मल्टीप्लाई 5 से आ रहा है, एक 5 मल्टीप्लाई 1 से आ रहा है। कोई और वैल्यू ऐसी पॉसिबल नहीं है जिनकी मल्टीप्लाई से 5 आ जाए। तो हमारे पास 2 ही ऑर्डर पॉसिबल होंगे। तो यहां पे लिख देंगे 2 order of matrix are possible, matrix are possible. और हमने बता भी दिया कि वो कौन-कौन से हो सकते हैं, या तो 1 रो हो 5 कॉलम हो, या फिर 5 रो और 1 कॉलम हो। This is the answer. समझ में आ गया क्वेश्चन? कोई भी दिक्कत हो किसी प्रकार की तो पूछे मुझसे, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। Thank you students for watching your channel Nexa Classes.